जै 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 गंगा महरानी बाप नासनी जो कहलाए माता जी की खरती फता का जल के भीच रही लेह रहा जिनकी भोजा में कंगन सोवित कर में संख चूड़ी दिखाए से उत बस्त्र धारण मां करती उजवल छटा रही बिखिराए मांगे में ठीका नाक नपनिया पग पे जनिया रही बजाए से उत मोतियों का गर्माला तनकारा संदर बढ़ा तीनों लोक चूड़े भुवन में तीनों लोक चूड़े भुवन में जिनकी क्रती रही लहराई पाप नासनी तुम हो मईया धर में की ध्वजा रही फेराई निरमल जल में जो डुब की मारे साथ जन्म के पाप नसा जगतारन को आई धरा पे कल कल करती बहती जहां तुम बिन यग न पूरे होते चाहे करे कोई कोट उपाई केसे आई धरा धरती पे पावा ने कधा को रही सुनाई अभद के राजा सगर प्रता पी आबाद के राजा सगर प्रता पी जिनकी क्रती कही न जाए धने धाने से परीपूर थे धर्मे की धजा रहे लेह रहाई जिनकी रानी परम संदेरी बेदर भी जिनका नाम कहाई पटरानी भी आती सुन्दर थी जिन समान कोई दूजा नाई पटरानी का नाम सप्या जिसे देख सुन्दर ताल जाए चंद्र मुखी लगती थी दोनों कमल के जैसे नेनी दिखाए ओठ गुलाब की पंखुडी लगे ओठ गुलाब के पंखुडी लागे तन के चमक से सूरी लजाए लेकिन दोनों के पुत्र नहीं थे पुत्री की चिंता रही सताय राजा सगर भी चिंतित रहते सूझ रहा ना कोई उपाय राजिकार मंट्री पे छोड़े जंगल की ओर कदम बढ़ाय आगे राजा पाछे रानिया चल के भ्रगु छेत्र में आए भ्रगु मुनी की जो तप भूमी जहां का तप खाली ना जहाए राजा सगर ने तप काया सन राजन आखे खोलू आखे खोलू राजन भला ऐसा कौन सा कारण है जो इतनी कठिन तपस्या कर रहे हो राजन तुम्हारे इस विराठ तप से प्रथवी ऐसी तप रही है मानों प्रलय आने वाला हो आखे खोलो यह भ्रगु रिशी की भूमी है राजन और इस भूमी से आज तक कोई भी निराश नहीं लोटा है कारण बताओ राजन कुछ तो बोलो तुम्हारे तप का बल अती बलशाली है अर्थार्थ अब विलम ना करो राजन अपनी इस कठिन तपस्या का कारण बताओ रिशीवर रिशीवर आपको साधर चरण वंदन करताओ प्रणाम करताओ है रिशीवर कहने को तो मेरे पास संसार का सारा धन वैबाओ एश्वर और मेरे राज की दूर दूर तक ख्याती है परंतु भगवन इतना सब होने के बाद अगर इस राज पाठ का कोई उत्तरा धिकारी ना हो तो बहुत दुख की बात है भगवन मुझे संतान दो मेरा राज महल भी किलकारियों से गूझे भगवन संतान सुक के बिना निरर्थक है सारा जीवन रिशीवर मुझे संतान दो मुझे संतान सुक दो रिशीवर राजन भला तुम ने ये कैसे सोच लिया कि तुम्हारा राज महल किलकारियों से नहीं गूझेगा इतना चिंतितना हो राजन भगव रिशी की इस पावन भूमी से आज तक कोई भी खाली हाथ नहीं लोटा है तुम्हे संतान सुक मिलेगा और अवश्य मिलेगा तुम्हे एक राणी से एक पुत्र और दूसरी से साथ हजार पुत्रों की प्राप्ती होगी जाओ राजन तुम खुशी खुशी राजमहल में जाओ ये हमारा वचन है जो कभी खाली नहीं जाएगा जाओ और जाकर ये खबर राणीयों को सुनाओ खुश्या मनाओ राजन जाओ राजा सगर ने तपकाया सन भ्रगू छैस्र में दिया लगाई कठ़न तपस्या की राजान तीनों लोग को दिया हिलाई धर्ती हिल गई अंपर हिल गई भ्रगू काया सन गए धर राél द्रपद्रष्टि से भ्रगू न देखा राजा सगर को तप में पहाई बदन सूख के खाटा हो गया लागे प्राण तन छोड़ के जाई जा पहुचे भ्रग सगर के सनमुख उनको तप से दिये उठाई भ्रगूर सी सगर से बोले रगूर सी सगर से भोले कारण कोन समाधी लगाई क्यों कर रहे हुँ कठिन तपिश्या पल में लागे प्रलाए हो जाए मेरे तपो भूमी में आंकर कोई खाली हाथ न जाए तपका बल्याती ताकत पर है इस समान कोई दूजा ना क्या है तेरा मनोरत राजन यथा सीग दो मुझे बताए राजा सगरे भभू से बोले मुनी वारे सुनिये ध्यानी लगाई दोनो रानिया परम संदिरी किन्तू गोद सुनि कहलाए राजा सगरे भगू से बोले पुत्र की चिंता रही सताए भगू मुनी राजा से बोले राजन सुनिये मन चितिला एक रानी से एक पुत्र हो तूजी से हो साथ हजहार खुसी खुसी तुम घर को जाओ मेरा बचन न खाली जाए ब्रथे न जाए देवरिसी की बाणी मन में लो ये बात विठार खुसी खुसी रानी संग राजा खुसी खुसी रानी संग राजाए अपने महिल को बाब बसी आए हर सित हो गए नगर की चनता लहर खुसी का गया समाए महल में आए कुछ दिन भीते समाचार गय सुकत सुनाए रानी को एक लड़का हुआ है राजा खुले नहीं समाँ धूमे मची है राज महल में असमन जस गया नामी रखा दूजे के गर्भे से पिंडे निकल गया देखा नहारे देखत रहे जाए महराज की जाओ महराज की जाओ बधाई हो राजन बधाई हो क्या बात है पहरेदार और बधाई किस बात की दे रहे हो महराज महराणी को बड़ा रूपवान बेटा हुआ है महराज और पटरानी के पेट से एक पिंड निकला है और धरती पर पड़ते ही वह पिंड फट पड़ा है जिससे साथ हजार सुन्दर सुन्दर भूपवान पुत्रों ने जनम लिया है राजन पूरे साथ हजार पुत्रों ने आप साथ हजार पुत्रों के पिता बन गए राजन बधाई हो बधाई हो राजन आप साथ हजार पुत्रों के पिता बन गए हटा पिंड केलकारी कुझे बच्चे निकल साथ हजार नगर की सारी चनता जूमी खुशी से जूमे कुल परवार हिते कुटमबी रिस्मुनियों को राजा ने उता दिये पठा जगह जगह से रिस्मुनियाए राजा के पास में आसन लगाँ धोले नगाडे बजे दुन्दुवी सुन्दर ध्वनी है रहा सुना हुआ वो सव का भपी आयो जन पंडिते मंत्रों चारी सुना बिंधे गिरी की छटा निराली बिंधे गिरी की छटा निराली जिसकी छटा न बरनी जाद हिमालाए और बिंधे क भीट में सुन्दर यग गया है खना अस्व मेग का अस्व सचा के राजा ते लग दिये लगवाए आंगे अस्व मेग का घोडा अन्सुमान पीछे से जहां राग्छा सुरूप इंद्र ने पकड़ा और घोडे को लिया चुराए कपिल मुनी के आस्रम जाकर वहीं फे खोडा दिया टि कहां अन्सुमान बन बन में भट के अन्सुमान बन बन में भट के घोडा कहीं न चरिनायाई वापा से आई राज भवन को दिये हैं अस्र कहाल सुनाय राजा रिसी मुनियों से बोले किसी ने अस्र को लिया चुराए रिसी मुनी राजा से बोले राजान सुनिये ध्यानि लगाए अस्र बिना ये यग्ग अधूरा यग्ग न पूरा होने बाई किसी तरह से अस्र धूडिये नहीं तो यग्ग पे फल हो जाए अस्र मेग और बिना अश्र के राजन ये किसी बहुत बड़ी अनहोनी के संकेत लग रही है हम अश्र मेध यग्ग कर रहे हैं और अश्र मेध यग्ग का अश्व चोरी हो जाए ये बहुत बड़ा अप्शकुन का संकेत है राजन राजन ध्यान से सुनिए अश्मेत यग्य का अश्व चोरी हो गया है तो उसे धर्ती, अंबर, पाताल जहां भी हो धुनवाईए उस अश्व के बिना यह यग्य अधूरा है राजन जैसे भी हो उस अश्व को ढूंडिये खोजिये राजन नहीं तो आपका यग्य विफल हो जाएगा पुत्रों, ये हमारे अस्तित्व की बात है हमारे सम्मान की बात है आज बात हमारी प्रतिष्ठा पर आ गई है धर्ती, अंबर, नदियां समन्नर, आकाश्पाताल प्रम्हान्ड का ऐसा कोई भी कोना हो हर हाल में हमें अश्व का मेद अवश्य चाहिए मैं अपने सारे साथ हजार पुत्रों को यहां क्या देता हूँ कि अभी इसी हाल में कहीं भी कैसे भी एन कैन प्रकारण खोज कर लाओ वो भी अतिशीक्र आदेश का पालन हो जाओ अश्व मेघे और बिना अश्व के यह सा कभी हो सकता नौई राजा सगर ने बात सुनी है तलबल अपना दिये पठाई साथ हजार पुत्रों को छोड़े जिनकी बीर तावर नी न जाए चले बीर समी धर्ती हिले देवी लोग भी गय धर रहा धर्ती पे जितने राग्छस थे वहाँ दर से कनरा भीच समा एक से एक महाबल साले जिसका बल था है न था हाए साथ हजार पुत्र सप्या के साथ हजार पुत्र सप्या के अपनी ताखत दिये लगाई फिर भी खोडा नहीं मिलाता भात लिये को दाले उठाए लगे धर्ती माता को खोदी ने धर्ती को दिये पताले बनाए सगर पुत्र ने सागर खोदा सगर नाम साथर पहला जा पहुँचे पात ताले पुरी में कपल मुनी जहाँ आजन लगाए जहाँ विश्नु थे कपल रूप में वही घोडे को पंधे हैं पहाँ रिसी को ध्यान मगन देखे हैं रिसी को ध्यान मगन देखे हैं क्रोध की उनकी सी मानाई यही चोर पापी मुनी बर है सगर पुत्र ने किया बिचार डर से वेश मुनी का पकड़ा देदे हैं इसे मजा हाँ चिखाई जा पहुँचे मुनी बर के पास में मारो पकडो रह चिलाई कपल मुनी ने आँखे खोली द्रश्टी सगर पुत्रों बेटी काई आँखों से निकली चिन गोरी सगर के पुत्रों को दिया जलाई भास में हो गई काया उनकी हस में हो गई काया उनकी पुत्रे न लोट के बाम बसी आई राजा सगर की बढ़ गई चिन्ता अनसुमान को लिये बुलाई अपने पुत्रे अनसुमान को राजा सगर विधिवन समझाए घोड़े और अपने चाचा को तु ही सकता है ढूड के लहाई यथा सिक्र प्रस्तान करो तुम नहीं तो यग विफल हो जा तुम ही कुल के दीपक मेरे कहके सीन से लिया लगा अनसुमान प्रस्तान किये हैं जप भगवत वासुदवाय कपल मुनी के आस्रम पहुँचे जहाँ थे मुनी वर ध्यान लगाय किया है सिर्यार की इस्तुती कपल मुनी प्रेशन हो जाय कपल मुनी बोले अनसुमान से बात को सुन लो ध्यान लगाय तेरा अस्वत बंधा पड़ा है इसे खोल कर तू ले जाय वास में तेरे चाचाओं की जो की मुझ को समझे न पाई बिन गंगा जलतर नहीं सकते प्रणाम रिशिवर मैं राजा सगर का पुत्र अन्शुमान आपके चर्णों में साधर प्रणाम करता हूँ भगवन मेरे पिता राजा सगर ने विराठ अशुमेद यग्य का आयूजन किया जिसका अश्व कहीं गुम गया है जिसका पता लगाने के लिए मैं स्वयम आया हूँ रिशिवर और आपके आश्रम में उस अश्व को देखकर आप से जानने की जिग्यासा भी भगवन क्योंकि यह अश्व को ढूनने के लिए मेरे साथ हजार चाचा भी गई थी जिनका कोई भी कुछ भी किसी प्रकार का सुराग नहीं मिला वह कहां है मैं अश्व के साथ उनका भी पता लगाने आया हूँ बगवन वस अन्शुमान किसी ने छल से अश्वमेद का अश्व यहां पर बान दिया है जिसे तुम ले जा सकते हो और नहीं बात तुम्हारे साथ हजार चाचाओं की तो वो अहंकार के मद में मुझे पहचान नहीं पाए और सब मेरे हाथों भस्म हो चुके है यह राख का धेर जो तुम देख रहे हो यह उन्ही साथ हजार वीरों का है पर ध्यान रहे यह राख का धेर बिना गंगा जल के तर नहीं सकता क्योंकि इन्हें ब्रम्हदंद मिला है और बिना गंगा के यह मुक्त नहीं हो सकेंगे तो इन्हें तारने के लिए माता गंगा के जल की आवश्चता है बिना गंगा के यह मुक्त नहीं हो सकते नहीं हो सकते पिन गंगा जलतर नहीं सकते चाहे करो तुमको तूपाई ब्रह्मिक का डंड लगाई इन पर्थ पिन गंगा के न मुक्ती पाई पर्ख मकिया का पिले मुनी का खोल के घोडा दिया दोडाई जा पहुचा है सगर के सनमुख समाचार सब दिया सुना अत्मेग के अनुस्थान को राजा सगर पूरा करवाई अंसुमान को राज सोप के राजा गए जंगल में यहाँ पान प्रस्थ में राजा सगर ने पान प्रस्थ में राजा सगर ने और विरसी को लिया पुलाए उनके बताए तब को की ना फिर भी न गंगा प्रगट हो पाई कंचन काया काटा हो गई राजा परम गती को माई सगर के बाद अंसुमान ने तब काया सन दिया लगाई साथ हजार बर्स तक की ना फिर भी गंगा प्रगट हो पाई अंसुमान ने सारी बातें पुत्रे दिलीब को धी बत लाए अंसुमान ने भी प्राण तज दियें अंसुमान के बाद दिलीबन सासन सपता रही चलाई जिनके पुत्रे का नाम भागी रह थे बालक चंचल रहा दिखा उस पे सासन सपता सौप के तपका भी आलिये उढ़ाई बिंधे गिरी पे जा पहुँचे है तपका या तन दिये लगा तन को सूख के लकड़ी हो गया गंगा का फिर भी दरस न पाई के से तारूंगा पुर्खों को इसकी चिंता रही सता हाई गंगा गंगा रटते रटते गंगा गंगा रटते रटते कंथे दिली पिक गया सुखाई निकल गए है प्राणे पखे रूप प्राणे को अपने दिया गमाई पुत्र भागी रट पिता के बाद में तपका भीडा लिया उठाई तीस हजार बरस तप कीना गंगा का फिर भी दरस न पाई घोर तप स्याज सुरू कर दिये हैं एक पेर पे खड़ हो जाए फिर भी नहीं प्रगटी है गंगा रहे को कारत गंगा माई भी सण तपको सुरू कर दिये भी साल नप को सुरू कर दिये एक अंगुठे पे खड़े हो जाए तस परसों तक एक अंगुठे पे भागी रत तप किये हैं जाए फिर भी नहीं मगंगा प्रगटी तपको दिये हैं और बढ़ाए गर्मी में अगनी विच्च दियते जाडे में पर्फ पे आतल लगाए खाना पीना छोड़ दिये हैं बायू पी कर दिन वो बिताए बायू भी पीना बंद कर दिया प्राडे गए हैं कंठ पे यहाँ तप से तीनों लोक हिल गया तप से तीनों लोक हिल गया सारी स्रष्टी गई धर्रोय प्रम्हा हिल गई विसनू हिल गई सिब संभू मन में मुसका देखिक भक्ती भागी रथ की प्रम्हे देवे प्रगट हो जाए पास में पहुँचे भागी रथ के तप से उन्हें रहे हैं जगा फिर भी नहीं माने हैं भागी रथ है तब गंगा को लिए बुलाए गंगा और ब्रम्हा जी मिलके विसनू जी को साथ है मिला तब तोड़ा है भक्त भागी रथ है भागी रथ आखे खोलो हजार वर्षों के तुम्हारे इस घोर तप ने हमें आज विवश कर दिया है वत्स आखे खोलो और देखो स्वयम श्री हरी विश्रू माता गंगा को लेकर आए हैं आखे खोलो और बताओ कि गंगा को इस धरा में लाने का क्या अभी प्राय है हमें बताओ वत्स किस कारण वश पतित पावनी गंगा को स्वर्ग से इस प्रत्वी पर बुलाना चाहते हो कहो वत्स कहो क्या कारण है कुछ तो कहो प्रणाम करता हूँ वंदन करता हूँ श्री हरी विष्णू के चरणों में श्री ब्रह्मा जी के चरणों में माता गंगा के चरणों में प्रणाम करता हूँ भगवन अश्मेत यग के अश्व को ढूंडते हुए हमारे साथ हजार पूरवज कपिल रिशी की आश्रम में आप पहुँचे और वहां यग का अश्व दिग गया और फिर क्या था वह हंकार के मद में इतने चूर हो गए कि वह कपिल मुनी जैसे विरागाट संथ का अपमान करने की भूल कर बैटे और इस पर कपिल मुनी ने उन्हें ब्रह्म दंड से दंडित कर सभी की काया को भस्म कर दिया उनका शरीर तो राक हो गया भगवन लेकिन उनकी आत्मा को मुक्ती नहीं मिल पाएगी भगवन मुक्ती नहीं मिल पाएगी क्योंकि उनकी आत्मा की मुक्ती के लिए मोक्षदाइनी मा गंगा की आवश्यक्ता इस प्रत्वी को है अर्धार मेरे पूरवजों को तारने के लिए मुझे केवल मा गंगा का जल चाहिए जिससे मेरे पूरवजो को मुक्ती मिल सके भगवन मेरे पूरवजो को मुक्ती मिल सके मुझे गंगा मा चाहिए भगवन मुझे गंगा मा चाहिए तथास तू तप तोड़ा है भक्त भागी रत गंगा विसनू ब्रम्हा को पाई परमांगो है भक्त भागी रत बेतीनों बोले मुझे का चाहिए मुझे को किवल गंगा बोला भागी रत है सेरना मैं अपने पुर्खो को तारू मेरा जीवन सफल हो जहाँ ऐसा ही हो भक्त भागी रत बरदे करतीनों मुझे का विसनू के चरणत छूटी है गंगा बेग भयान के लिए पना आती प्रचंड बेग गंगा पव अती प्रचंड बेग गंगा का जिसको कोई रोक न पाए ती प्रब्रेग से टकरा करके परवत भीराई बन जाए अती भयानक रूप बनाई धरती लागे रता तल जाए रोतर रूप देखे गंगा मां का पल में लागे प्रलै हो जाए मस्त धूमी में सिवतम भूजी अपनाया सन के लास पिलाया हाँ हाँ कारे मचाती न लोक में गंगा को कोई रोक न पाए देखे ता सन्व भागी रत पहुचे जयोता संग भागी रत पहुचे सिव जी धोनी जहरमाई ध्याने तोडिये सिव संभू सभी जपे उना मस्त बहाँ या था त्रिग यदि नहीं चगे तो तीनो लोक जल मगन हो जाए कोई भी प्रमड़ी पच नहीं सकतो थोड़ी भी गर तेरे लगाँ ध्याने भंग हुआ सिव संभू का सिव जी मन मन मुसका दियो ताओ के संग भागी रथे आप बीती सब दिये सुना हाँ सिव संभू ने बात सुनी तो सिव संभू ने बात सुनी तो सभी देव गल गए हर साई रोका नहें तु प्रचंड पेग को सिव गंगा के सन मुक यहाँ काल पनी बिकरा लेह गंगा महा काल को समझे न पाए गंगा जी सिव जी से बोली तीनों लोग को दूंगी बहाँ भ्रगु को रोक नहीं कोई सकता जिसको जो रहे वो अजमाई अहंकार बस गंगा जी ने अपने वेग को दिया बढ़ा रोधरूप धर रोधर के आंगे ये भगवान ये तो और भी अनर्थ हो जाएगा माता गंगा को मैंने इस प्रत्वी पर तो बुला लिया लेकिन मैं इस बात से तो अनिभिग रहा कि माता के इस प्रचंड वेग को भला कौन रोक पाएगा भला किस में इतनी शक्ती है और यदि माता गंगा के स्वेग को कोई रोक न पाया तो माता सीधे पाताल में चली जाएगे और मेरे पूरबज फिर अतरप्त रह जाएगे ए इश्वर ए भगवान में क्या करूँ ये तो बारी अनर्थ हो जाएगा भगवर बारी अनर्थ नारायन नारायन भागीरत जहां पर श्रीहरी ब्रह्मा और देवों के देव महादेवों वहाँ पर किसी भी प्रकार का चिंतन नहीं करना चाहिए यदि एक ने प्रत्वी परगंगा को भेजा है तो निश्य दूसरा उसके वेग को समा लेगा तुम महादेव का गुलगान करो हर हर महादेव रोत्र रूप धरी रोत्र के आंगे सिव संभू भी गई गुस्याई तीन लोग चौत ही भुवन मैं अपनी जटा को दिये बढ़ाई जटा के बीच में फस गई गंगा किधर को जाओ गई भुलाई स्वार्ग से गिरी जटा में फस गई धर्ती में पानी पहुच न पाई कैसे अपने पुर्खाता रूप चिंसा भागी रत को गई सताई कहा गई गंगा महरानी मुझको तो कुछ समझ न यहाँ इतने में नारद्या पहुचे इतने में नारद्या पहुचे नारायानी का ध्यानी लगाए भागी रत को आकर नारद्य बात को सभी दिये समझाए सिव सम्भू का ध्यान धरो तुम तूजा नहीं है कोई उपाई पुनहे भागी रत तप में बेठे सिव सम्भू का ध्यान लगाए बहुत बर्स की कठिन तपिश्या सिव जी का यातन दिये हिलाए प्रगट हुए सिव सम्भू दानी भागी रत से बोले मुसे कहाए बर्मागो बेटा तुम हमसे बर्मागो बेटा तुम हमसे जो भी तेरे मन को भाई मुक्त कीजिए गंगाजी को बोला भागी रत सिरना साथ खंड में बट गई धारा सिव जी जटा लिए भेला एक धारा ले जाओ धरा पे जिससे अनार्थे न होने पाँ भागी रत चला आगे आगे पीछे से गंगाजी आए भागी रत तेरे नामे अमर हो भागी रती गंगा केला रत के पीछे भागी गंगा रत के पाँचे भागी गंगा इसलिए भागी रत के हिलाए तिपर बेग से रत चलता था पीछे चलती गंगा मा जहन विरसी का यग समगरी गंगा मा ने दिया बहा जहन विरसी ने प्रोधिमिया कर अपना आंजल दिया लगा पी गए पूरा जल गंगा का नई मुसीवत गई है आए पीछे मुण के देखा भागी रते कहीं नहीं गंगा जी दिखा जहन विरसी के आस्रम पहुँचे प्रणाम रिशिवर मैं भागी रत हूँ मैं भागी रत हूं रिशिवर अपने पूरवजो को तारने के लिए हजार वर्षों की कठिन तपस्या के बाद माता गंगा बड़े तीब्र वेग से आकाश से इस धरा पर आई है रिशिवर भगवान भोले नात ने एक धारा के रूप में स्वयम्मा गंगा को मेरे पीछे भेजा है गुरुवर यदी अधारा कपिल मुनी के आश्रम तक ना पहुँची तो मेरे पूर्वजो का तरना असंभा हो जाएगा भगवन हजारों वर्षों का तब व्यर्थ हो जाएगा गुरुवर कपिल मुनी के श्राप से मुक्ती के लिए मेरे और मेरे पूर्वजो द्वारा हजारों वर्षों से गंगा हे तू कठो और तब किया जा रहा है भगवन हमारे उपर कृपा करो कृपा करो गुरुवर हमारे उपर कृपा करो राजन हम प्रसन्द हुए तुम्हारा यश और तुम्हारे तपको योगों योगों तक याद रखा जाएगा जाओ गंगा तुम्हारे साथ ही जाएगी यह लोग और तारो अपने पूरवजों को हमारा वर्दान है कि गंगा तुम्हारे पूरवजों के साथ साथ संसार के हर मानव को योगों योगों तक तारेगी और तुम्हारे तपके कारण ही गंगा को अब मोक्ष धाइनी भी कहा जाएगा जाहू राजा तुम्हारे पूरवज की अस्तियां हजारों वर्षों से गंगा जल की प्रतीक्षा कर रही है जाहू राजा जो आग्या भगवन जहनवे रिसी के आस्ताम पहुचे सारी घट ना दिये बतार जहनवे रिसी से भावी रत ने मा गंगा को लिया छुड़ाई मुख से पिये कान से उगले कल-कल धोरा बेहती जाए जहनवे रिसी के कान से निकली जहनवी कया है नाम रखाए भागी रत के पीचे गंगा कल-कल करती बेहती जाए कपल मुनी के आस्ताम पहुची राखे अस्तियां दई बहाए यहां पहुची गंगा धारा को यहां पहुची गंगा धारा को कपल धारा भी बोला जाए तारे दिया भागी रत के कुल को मा गंगा को धारा पिला आज तिलान जली दिया गंगा जल से पितर स्वर्गी लोग को जाए ब्रम्हा बिसनू हर्सित हो गए केलास पे सिवजी रहे मुसे कहां सभी देवता हर्सित हो कर मा गंगा पे फूल बरसा भागी रत गए अबद पुरी को गंगा गई हिमालाया गो मुक से चली मगंगा काओं मुक से चली मगंगा कल कल धाना बहती जाए वो जबल इछबी है छटा निराली जो देखे देखा तरे जहां हरी का द्वार है पावन नंगरी इसलिए हरी द्वारी कहां गंगा मा हरी द्वार में आई जिसकी छबी न बरनी जहां तारन तरनी गंगा जीने यहां पे आहरी सिरी नहां जो भी यहां इसनाने करे वो उत्ता में फल को जाता पाए महा कुंभि का मेला लगता जुड़े यहां सभी संति प्रदाय नागायोगी पंडित ज्यानी सभी लोग यहां आके नहां हरी की पोड़ी ही हरी द्वार में अती महा सुंदर दिखिला यहां कुंभि इसनाने करे वो सारे तीर्थों का फल पाँ दुख दर्द्रता दूर करे मां अंति समय हरी के द्वार जाए यहां का निर्मल गंगा जल है नीलिक कंथ पे लोग चड़ां हरी द्वार से चली मां गंगा हरी द्वार से चली मां गंगा गई यह लाहावाद को आये लाहावाद का दूजा नाम है पीर्थे राजे प्रियाग कहा क्या कहना यहां गंगा मां का गजब कित्रपा रही बरिसाए गंगा टट पे ब्रम्हा जीने यहां अस्व मेग यग करा जसे वार यहां यग करा ये जब आस्व मेग घट नामे रखा प्राप का अर्थ बिसाल होता है यग का अर्थ यग कहला इसलिए तो यह सीरत है यहां के कुम्हे में जो भी नहाए सारे पाप धूर हो जहाए देसी लोग क्या बेदेसी भी यहां पे गंगा आरितिगा जो भी गंगा आरितिगा ता छुटका राय उमलोक से पाई लहाबाद से चली मगंगा कई का सी नंगरी को आए क्या कहना का सी नंगरी का जिसका वणन निकिया न जहाए परन पवित्र बावन गंगा में पारा में पवित्र बावन गंगा में लोगे जलाने शव्य को आए सब को जला कर बची अस्तियां गंगा के चल में रहे से रहा जिनकी अस्तियां गंगा में जाए वो प्राणी सीध स्वर्ग में जाए यहां के पावन गंगा जल को विस्वेनात बेभक्त चड़ाए मुंदन करा के पित्तर पूझा हिंदू धर्म के लोगी करा आए यहां के पंडा पूझा कराने जज्मान को गंगा टट पे ले जहाँ गंगा जैसे रखो गंगा घाट में गंगा दट हे रखो गंगा धाट पे गंगा जी में दीपक जलाए गंगा में दीपक तो जलाए गोयम पूरी कभी ना जहाए कासी नंगरी से चली मा गंगा कई है सागर बीच समा जहाँ पे मा सागर में समाई गंगा सागर तीर्थ कहा सारे तीरत बार बार हैं गंगा सागर एक ही बार सरवे त्रित भल एक बार में गंगा सागर जाके पां संजेत बारी लिखे कथा को इनकी चूक छमा हो जाए संजो बगेल ने दिया सुनाए गंगा मा की कथा सुनाए संजो बगेल ने दिया सुनाए गंगा मा की कथा सुनाए मा